आजसू के प्रमुख सुदेश महतो ने कोल्हान प्रमंडल को लेकर कहा है कि इस प्रमंडल का अपना इतिहास है और इतिहास से ही राजनीति बनती है। उन्होंने कहा कि पिछले पांच सालों में बहुत कुछ बदला है और जनता ने सब देखा है। सिंहभूम सीट से गीता कोड़ा के चुनाव मैदान में उतरने पर कहा कि महिलाओं के चुनाव मैदान में उतरने से महिला सशक्तिकरण को बल मिलता है। वहीं सुदेश महतो से बात की हमारे सहयोगी भावना ने।
कोल्हान प्रमंडल की अगर आप बात करेंगे तो जिसका खाता वहां से खुलता है, सत्ता और सियासत की चाबी उसे मिल जाती है। मुझे लगता है इसको बारीकी से हम समझ लेते हैं आजसू के प्रमुख सुदेश महतो से, जो कि इस वक्त मेरे साथ मौजूद है। आप तो ग्राउंड के नेता है, ग्राउंड पर रहते हैं, आपसे बेहतर आकलन शायद इस मामले पे कोई नहीं कर पाएगा। आप कोल्हान को पहले सवाल ही मेरा यह है कि कैसे देख रहे हैं, क्योंकि कहते हैं कि जेएमएम हो कांग्रेस हो, उनका एक मजबूत गढ़ है कोल्हान।
ऐसा नहीं है, समय समय पर वहाँ के लोगों और मतदाताओं का रुझान अलग अलग रहा है। भारतीय जनता पार्टी का भी एक अच्छा बेस था Jharkhand मुक्ति मोर्चा, चूंकि जो क्षेत्र है हमारा खासकर Jharkhand आंदोलन में सबसे सक्रिय क्षेत्र रहा है कोल्हान।
लेकिन सुदेश जी, अगर हम सिंहभूम की बात करें तो ये बात तो किसी से नहीं छुपी है कि कोड़ा फैक्टर बहुत काम आता है और उस लिहाज से गीता कोड़ा ने जीत हासिल की और बीजेपी के जो प्रदेश अध्यक्ष और फिर सांसद के प्रत्याशी के तौर पे जिन्हें चुनावी मैदान में उतारा गया था, उनको हार का सामना करना पड़ा था।
हर जीत चलेगा, हर जीत होते रहा है, लेकिन जो लीडरशिप पूरे कोल्हान को मिलनी चाहिए। मैं आज भी मैं मैं केवल एक Jharkhand के कोल्हान को अगर एक प्रमंडल के रूप में नहीं देखता हूँ, मैं केवल दो और आधा अढ़ाई लोकसभा के रूप से नहीं देखते हैं, मैं विधानसभा के रूप से नहीं देखता। उसी क्षेत्र में सारंडा पूरा आता है। सारंडा हमारा एशिया का लार्जेस्ट फॉरेस्ट एरिया है, जहाँ पर इतना डेंसिटी है फॉरेस्ट की कि जिसको आप बोला जाता था कि सूरज की किरण भी जमीन पर नहीं आती है। वहाँ के अपने इतिहास है, उसमें ऐसे हमारे लीडर रहे हैं जो आज़ादी की मांग करने के लिए अंग्रेज शासक के दरवाजे पहुंच जाते हैं। ये सब इतिहास है वहाँ पर। वहाँ पर हमारे कई ऐसे जालियांवाला गोलीकांड की तरह आपका एक गोलीकांड भी वहीं पर।
कि आजसू की छत्र छाया में क्या बीजेपी कोल्हान में वो मजबूत पैठ बना पाएंगी, क्योंकि पहले ही जेएमएम ने एक मजबूत खाता वहां पर विधानसभा के तौर पर खोल रखा।
इतिहास नहीं राजनीति गढ़ने का काम होता है, जो इतिहास है उसी से राजनीति पनपता है, तैयार होता है। हमारी ये जो वर्तमान परिप्रेक्ष्य में अगर 24 के इलेक्शन को सामने रखकर कहेंगे तो अभी निश्चित रूप से वहाँ के सभी विधानसभा पर कहीं ना कहीं इनका कब्जा है। मेरे जो इंडिया गठबंधन के खासकर Jharkhand मुक्ति मोर्चा और कुछ कांग्रेस का है। पार्लियामेंट में निश्चित रूप से पार्लियामेंट पूर्वी जो हमारा है वो अपना एनडीए के में है। हमारा खूंटी जो एक हाफ हिस्सा है वो हमारा एनडीए का हिस्सा है और एक जो हमारे गीता कोड़ा सांसद जहाँ से रही है वो एक क्षेत्र है।
अच्छा, गीता कोड़ा जी को भाजपा में शामिल कराना चाहेंगे कि महिला फैक्टर है कितना मजबूत है, और क्या कांग्रेस को बीजेपी में लाने से, यानी कि गीता कोड़ा के बीजेपी में आने से क्या प्रत्याशी के तौर पर जनता वही प्रेम दे पाएंगी?
देखो, जनता के भावनाओं को अभी तुरंत से टटोलना ठीक नहीं, लेकिन पार्टी तो कोई समीकरण तैयार करती है। महिला का चुनाव में होना एक मायने रखता है, क्योंकि महिला सशक्तिकरण से लेकर उनको राजसत्ता से लेकर केंद्र में उनके लिए रिजर्वेशन की तैयारी चल रही है कि आने वाले जब इस इलेक्शन के आगे इलेक्शन जाएंगे तो उनके लिए एक रिजर्वेशन का प्लान हमारे एनडीए सरकार ने तय किया है। ये तो मधु कोड़ा जी तो भाजपा के ही रहे हैं ना, पहले तो भाजपा ही थे, भाजपा के नेता थे, उन्होंने विरोध करके भी चुनाव जीता है। एक तो थे वो हमारे आजसू में जुड़े थे। छह महीना सात महीना के अंतर में आपका विधानसभा चुनाव की तिथि है, तो लोगों का रुझान एक बार अगर बन जाता है तो उसकी कोशिश यही रहती है, माना जाता है कि कहीं ना कहीं आप विधानसभा में इसको आधार बना सकते हो।
तो चलिए, कोल्हान प्रमंडल ने कई मुख्यमंत्री दिए हैं Jharkhand को, जिसमें से बीजेपी के भी कई मुख्यमंत्री निकल कर आए हैं। ऐसे में पुराने चेहरों पर जो है दाव लगाया गया है, लेकिन पहले वो कांग्रेस में थे, अब भाजपा का दामन थाम चुके हैं। अब जनता को ये भी तय करना है कि नए बैनर तले जो है पुराने प्रत्याशी के नब्ज टटोलते हुए उन्हें मौका देते हैं कि नहीं, क्योंकि कोल्हान प्रमंडल ही विधानसभा का रास्ता भाजपा यानी कि एनडीए के लिए आसान करेगा। कैमरा पर्सन प्रवीण के साथ मैं भावना, News11 Bharat, Ranchi.
Like and share videos, subscribe करें हमारा चैनल और प्रेस करें बेल आइकॉन। News11 Bharat, सच है तो दिखेगा।